अब देखो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसे दो कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स की जिसको लेकर बीजीएमआई कम्युनिटी में आए दिन मारामारी होती रहती है। और कुछ लोगों का ऐसा बोलना है कि टीम सोल बेस्ट है तो कुछ लोगों का ऐसा बोलना है कि टीम गॉड लाइक बेस्ट है। और हमारा कहना ऐसा है कि वीडियो पूरा देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि गोब्लिन बेस्ट है या फिर जोनाथन बेस्ट है, क्योंकि आज की वीडियो में हम फुल कंपेरिजन करने वाले हैं जोनाथन वर्सेस गोब्लिन का। अब देखो मित्रों, कमेंट में ज्ञान देने से पहले प्लीज मेरे भाई वीडियो को अच्छे से देख लेना, उसके बाद बता देना। अब देखो मित्रों, एक बात तो माननी पड़ेगी कि गोब्लिन से दस गुना ज्यादा जोनाथन की फैन फॉलोइंग है, पर बात यहाँ पे फैन फॉलोइंग की नहीं हो रही है, बात हो रही है गेम प्ले की कि इन दोनों में से अच्छा कौन खेलता है। अब देखो दोस्तों, रैंकिंग के हिसाब से अभी देखा जाए तो जोनाथन गेमिंग टॉप लेवल पर है और ये बात से कोई इनकार भी नहीं कर सकता है कि गोब्लिन से ज्यादा जोनाथन के पास ट्रॉफी है एमवीपी की। पर अभी सात आठ महीनों से गोब्लिन का नाम भी टॉप लेवल पर चला गया है और हाल ही में गोब्लिन बीएमपीएस टूर्नामेंट में एमवीपी भी बना था, मतलब कि ये बंदा भी खेलने में तो किसी से कम नहीं है। और दोस्तों, जहां तक मुझे पता है जोनाथन और गोब्लिन का वन we one TDM आज तक कभी नहीं हुआ है, जबकि जोनाथन और निंजा का और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव प्लेयर का वन we one हो गया है, बट जोनाथन और गोब्लिन का आज तक मैंने वन we one TDM नहीं देखा है। और भाई आप गूगल पर भी सर्च करके देखोगे कि बीजीएमआई नंबर वन प्लेयर तो वहां पर भी जोनाथन का ही नाम आएगा नंबर वन पर। बाकी नंबर टू पर कभी सोल अक्षत का होता है, कभी डायनामो का, कभी स्काउट का, ये तो पता नहीं भाई गूगल क्या नशे कर रहा है, बट नंबर वन पर जोनाथन का ही रहता है। यानी कि भाई इस बंदे में कुछ तो ऐसा है जो हर बार नंबर वन पर ही रह रहा है। दोस्तों ये बात तो सारी बाहर की है, पर अब चलो मुद्दे की बात करते हैं कि इन दोनों में से बेस्ट प्लेयर कौन है, जोनाथन है या फिर गोब्लिन है। नंबर वन, किसके पास ज्यादा एक्सपीरियंस है गेम खेलने का एंड गेम को समझने का, तो ये पॉइंट जाता है जोनाथन को, क्योंकि भाई जोनाथन बहुत टाइम से बीजीएमआई को खेल रहा है। अब देखो मित्रों, खेलने में तो गोब्लिन भी खेल रहा है, बट जोनाथन खेलने के साथ साथ एमवीपी भी बन रहा है और आपको भी पता होगा एमवीपी बनना कितना हार्ड है। और जोनाथन ने आज से तीन साल पहले पीएमआईएस में सोलह किल करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। वर्ल्ड रिकॉर्ड मतलब कि इंटरनेशनल पबजी बीजीएमआई टूर्नामेंट के अंदर सोलो में सोलह किल आज तक किसी ने भी नहीं किए हैं। और मित्रों जहां तक मुझे पता है जोनाथन ने ये रिकॉर्ड बनाया तब गोब्लिन ने अपना सिर्फ यूट्यूब चैनल ही स्टार्ट किया था और उसी टाइम शायद गोब्लिन को एक भी बंदा नहीं जानता था, पर इतना लेट स्टार्ट करने के बाद भी गोब्लिन ने इतना ज्यादा अचीवमेंट कर लिया, उसके लिए एक बहुत ही बड़ी बात है। पर गोब्लिन का नाम तब आगे आया जब नोडविंग के इवेंट के अंदर जोनाथन और गोब्लिन दोनों का इंटरव्यू बाहर हुआ था और उसमें क्लियर ही गोब्लिन ने बताया था कि जोनाथन पहले तो अच्छा खेलता था पर अब मुझे पता नहीं। और दूसरी बात उसने ये भी बताई थी कि पहले तो ऐसा लगता था कि उसके साथ वन we one करना बहुत हार्ड है, पर अब तो मुझे इजी लग रहा है। और यही बात सिर्फ दो दिन के अंदर ही सोशल मीडिया पर इतनी ज्यादा फैल गई कि गोब्लिन को सब लोग जानने लग गए। पर उसने जिस हिसाब से इंटरव्यू में बताया था उस हिसाब से उसका गेम प्ले भी बहुत ही ज्यादा अच्छा था, पर फिर भी वो जोनाथन को पीछे छोड़ नहीं पाया, क्योंकि आपने देखा हो तो हर बार ऑफिशियल एमवीपी सिर्फ जोनाथन ही रहता है। और इसका सिंपल सा आंसर यही है कि जोनाथन ने बहुत ही ज्यादा ग्रैंड किया है और वो बहुत टाइम से खेल रहा है पबजी बीजीएमआई को।
और भाई मेहनत का फल सबको मिलता है, ये तो आपको भी पता होगा। और बहुत सारी मैच में इन दोनों का वन we one भी हुआ है, कई बार जोनाथन मरा है तो कई बार गोबलिन भी मरा है, पर आज तक इनका टीडीएम में प्रॉपर वन we one नहीं हुआ, इसलिए ये कहना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है कि इन दोनों में से बेस्ट प्लेयर कौन है। पर हाँ, टीम सोल और टीम गोडलाइक में से कौन सी बेस्ट टीम है तो उसमें भाई गोडलाइक को पॉइंट मिलता है। अब देखो मित्रों, मैं किसी टीम का हेटर्स नहीं हूँ, बस मैं आपको पॉइंट टेबल बताकर ही ये बात कर रहा हूँ कि कौन सी टीम बेस्ट है और किसको ज्यादा पॉइंट मिले हैं। वैसे गेम प्ले के मामले में भी जोनाथन बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है गोबलिन से, क्योंकि भाई जब वो सोचता है कि एमवीपी बनना है तो भाई ट्रॉफी लेकर ही जाता है एमवीपी की। और ऐसा उसने खुद लाइव पर बताया था इंटरव्यू में कि जस्ट वेट एंड वॉच, और ये बात भी सच निकली भाई कि उसने बताया वो करके भी दिखाया था। बाकी आपकी फेवरेट टीम और फेवरेट प्लेयर कौन सा है हमें कमेंट सेक्शन में बता देना। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। तो चलो मित्रों, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।